हेलो गाइस, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए और पूरे हिंदुस्तान के लोगों के लिए। गाइस, अगर देखें हम हिंदुस्तान में तो इंग्लिश जो है आज भी एक विषय बना हुआ है और इंग्लिश के आगे आज भी हाउ लगा हुआ है। तो हमने सोचा क्यों नहीं हम इंग्लिश के ये जो आगे हाउ लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, इसको हटाकर वहाँ पर डॉट लगा दिया जाए। तो इसी के लिए हम आपको लिए लेकर आ चुके हैं इंग्लिश एक पूरा कोर्स, क्योंकि अगर आप देखें किसी भी लैंग्वेज में अगर आपको ग्रामर नहीं आ रहे हैं तो आप उस लैंग्वेज में एक्सपर्ट नहीं हो सकते। देखिए, कोई भी लैंग्वेज सीखने के लिए सबसे पहले उसके बारे में जानना होता है, वो क्यों ज़रूरी है ये जानना होता है, तभी हम उसको अच्छे तरीके से सीख पाएंगे। इंग्लिश एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, ये हर कोई जानता है और आज इसकी हर किसी को ज़रूरत है। अगर कोई इंग्लिश नहीं जानता फिर चाहे वो कितना हो पढ़ा लिखा हो, उसको दुनिया अनएजुकेटेड के निगाह से देखती है, यानी वो ऐसे देखती है दुनिया कि ये पढ़ा लिखा नहीं है। तो हम लोगों के लिए ज़रूरी है कि इसको सीखें। बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, बहुत सारे कोचिंग हैं जहाँ पर आप सीख सकते हैं, लेकिन उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है। तो हम आपके लिए फ्री ग्रामर लर्निंग कोर्स लेकर आ चुके हैं, जो कि हर लेक्चर वाइज, सीक्वेंस वाइज आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को भी बताइए ताकि वो कुछ सीख सकें और आगे बढ़ सकें। सबसे पहले लर्निंग गोल्स देखते हैं कि हम इस वीडियो में सीखने क्या-क्या वाले हैं। तो इस वीडियो में हम 11 चीज़ें सीखने वाले हैं, जो कि है अल्फ़ाबेट कितने होते हैं इंग्लिश में। जी हाँ, इंग्लिश में कितने अल्फ़ाबेट होते हैं ये सीखने वाले हैं। जो थोड़ा एडवांस लेवल के स्टूडेंट्स हैं उनको बोरिंग लग सकता है, लेकिन हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको बोर होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी छोटी सी छोटी नॉलेज भी बेकार नहीं होती है। और हम देखेंगे कि इंग्लिश में लेटर्स कितने होते हैं, फिर हम देखेंगे लेटर्स के टाइप्स कितने होते हैं, फिर हम देखेंगे इंग्लिश में वॉवल्स कितने होते हैं, फिर हम देखेंगे इंग्लिश में कॉन्सोनेंट्स कितने होते हैं, कहाँ पर अ का यूज़ करें, कहाँ पर एन का, कहाँ पर द का यूज़ करें, कहाँ पर दी का। आपने बहुत सारे स्पीचेस में, बहुत सारे जगहों पर ये सुना होगा, लोग बोलते हैं the a, the university, the end. तो द और दी ये क्यों कहा जाता है, द ही सिर्फ क्यों नहीं कहा जाता?
क्या एक लेटर का कोई वर्ड हो सकता है? यानी वो एक लेटर हो और वर्ड भी हो। तो हम इस बात को इस वीडियो में जानेंगे। और क्या-क्या हम सीखने वाले हैं? क्या एक वर्ड का कोई सेंटेंस हो सकता है? यानी वो एक वर्ड हो और सिर्फ वो सेंटेंस का काम करेगा और सेंटेंस कहलाएगा। क्या एक सेंटेंस कोई पैराग्राफ हो सकता है? इस वीडियो में हम ये सीखेंगे। पैंग्राम क्या होता है ये भी अच्छी तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ सीखेंगे। ये हमारा लेक्चर नंबर वन है, फिर हम आगे लेक्चर्स आते जाएंगे। बेसिक से एडवांस तक हम आपको सिखाएंगे, लेकिन आपको एक बात नोट करनी होगी कि आप नोट्स ज़रूर बनाएंगे। अगर आपको इंग्लिश सीखनी है तो विदाउट नोट्स आप कुछ नहीं कर सकते। अगर आप सोचिएगा कि सामने लैपटॉप रखकर, हाथ में मोबाइल रखकर सीख जाएं, तो ये आपकी रॉन्ग थिंकिंग है। आपको कॉपी पेन लेकर बैठना पड़ेगा, नोट्स बनाने पड़ेंगे, तभी जाकर आपको इंग्लिश आएगी। तो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो इंग्लिश में एक ही अल्फ़ाबेट होता है। इंग्लिश लैंग्वेज में कितने अल्फ़ाबेट्स होते हैं? सिर्फ एक अल्फ़ाबेट होता है। जी हाँ, आपने बहुत सारे क्लास में बच्चों को पढ़ाते हुए, मैम को पढ़ाते हुए देखा होगा कि जब भी मैम क्लासरूम में इंटर करेंगी तो बच्चे कहेंगे गुड मॉर्निंग मैम, तो मैम क्या कहेंगी कि गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग बच्चों, how many alphabet in English? तो बच्चे कहेंगे ट्वेंटी सिक्स मैम। तो मैम भी कहेंगी क्या, जी हाँ जी हाँ बच्चे, बहुत अच्छे पढ़ाई कर रहे हो। तो ये एक रीति रिवाज फैल गया है, लोग शौक से भी कहते हैं कि ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट होता है इंग्लिश में। अरे भाई, एक ही अल्फ़ाबेट होता है, ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं, यानी जितने भी लेटर्स हैं उन सबको एक नाम दे दिया गया जिसको अल्फ़ाबेट कहा जाता है, उसी को अल्फ़ाबेट। अगर आप देखें उर्दू में तो ट्वेंटी नाइन लेटर्स हैं, उन सबको एक नाम दे दिया गया जिसको हुरूफ तहज्जी कहा जाता है। तो इसी तरह इसमें भी है, एक ही अल्फ़ाबेट होता है इंग्लिश में। फिर अगर हम देखें तो ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं। जब भी हम क्लासरूम में इंटर करेंगे अब तो क्या कहेंगे, नहीं मैम ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं, अल्फ़ाबेट नहीं होता है। और वो ट्वेंटी सिक्स लेटर्स कौन कौन से हैं? A B C D E F G, हर कोई जानता है, यही लेटर्स हैं। अब बात आती है कि आखिर ये लेटर्स के टाइप्स कितने होते हैं, लेटर्स के कितने टाइप्स होते हैं। तो हम आपको बता दें कि लेटर्स के दो टाइप होते हैं, एक है कैपिटल लेटर्स दूसरा है स्मॉल लेटर्स। कैपिटल लेटर्स को कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं, बड़े अक्षरों में, सारे बड़े अक्षर लिखे जाएंगे, इसी को कैपिटल लेटर कहा जाता है। देखिए, अगर आप एडवांस लेवल के हैं तो आपको बोरिंग हो सकती है, लेकिन किसी भी लर्निंग चीज़ से बोर नहीं होना है। यकीन मानिए आगे आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें जानने को भी मिलेंगी। स्मॉल लेटर्स कैसे होते हैं? ये ऐसे लिखे जाते हैं, सारे स्मॉल में लिखे जाएंगे। आप देख सकते हैं कैसे लिखा है। तो इनको हम स्मॉल लेटर्स कहते हैं और इनको हम कैपिटल लेटर्स कहते हैं। तो आपने जाना कि लेटर्स के दो टाइप्स होते हैं, जिनको कैपिटल लेटर कहा जाता है एक को, और एक को स्मॉल लेटर कहा जाता है। अब बात आती है कि इंग्लिश लैंग्वेज में वॉवल्स कितने होते हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज में पांच वॉवल्स होते हैं। कितने वॉवल्स होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में? पांच वॉवल्स। और इन पांचों वॉवल्स को क्या कहा जाता है? जो कि है ए ई आई ओ यू। ये पांच वॉवल्स हैं इंग्लिश में जिन्हें वॉवल कहा जाता है। इनकी ध्वनि कैसे निकलती है? अ, या फिर इसको ए भी कहते हैं, ई, फिर आता है आई, फिर आता है ओ, फिर आता है यू। ये हमारे वॉवल्स हैं। हम इनका यूज़ अभी देखेंगे कहाँ पर करेंगे एग्जाम्पल्स के साथ। बात आती है इंग्लिश लैंग्वेज में कॉन्सोनेंट्स कितने हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज में 21 कॉन्सोनेंट्स होता है, जो कि आप रिटर्न देख सकते हैं। ये हमारा कॉन्सोनेंट्स होता है और बाकी बचे पांच वॉवल्स कहलाते हैं। भी आप इतना नोट्स बनाते चलिए, आगे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है difference between A and N. A और एन के बीच क्या फ़र्क है, कहाँ पर लोग ए का यूज़ करें, कहाँ पर लोग एन का यूज़ करें, ये हम सीखने वाले हैं इस टॉपिक पर। सबसे पहले हम देखते हैं ए का यूज़ कहाँ करेंगे। तो अगर नेक्स्ट वर्ड का जो है साउंड कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, यानी वो साउंड जो है, हम एग्जांपल के थ्रू भी समझेंगे, जो अगर नेक्स्ट वर्ड का साउंड, नेक्स्ट वर्ड का साउंड यानी ए के बाद कोई वर्ड है और उसका साउंड जो है ए एन आई ओ यू, यानी जो हमारे वॉवल्स हैं उनके जैसा नहीं निकल रहा है, तो हम ए का यूज़ करेंगे। यानी अगर हमने कहा ही इज़ अ बॉय, तो इस अ के बाद ये जो वर्ड है ये कॉन्सोनेंट है, क्योंकि अगर आप देखें तो बी एक वॉवल नहीं है और न ही बी की जो साउंड है वो वॉवल जैसी है, तो हम यहाँ पर अ का यूज़ किए हैं।
फिर अगर हम नेक्स्ट देखें, ही हैज़ अ कार, तो हमने यहाँ पर भी अ का यूज़ किया। क्यों यूज़ किया अ का? आप देख सकते हैं अ के जो बाद का जो वर्ड है सी, ये ना तो एक वॉवल है और न ही इसकी साउंड वॉवल जैसी है, इसी वजह से हमने अ का यूज़ यहाँ पर किया है। फिर अगर हम नेक्स्ट देखें तो यहाँ पर अ का यूज़ हमने किया और जो नेक्स्ट वाला साउंड है ये न एक वॉवल है और न ही इसकी साउंड वॉवल जैसी है। डी की साउंड न वॉवल जैसी है न ये खुद वॉवल है, इसी वजह से हम यहाँ पर अ का यूज़ इसका किया है। तो आप देख सकते हैं वह एक डी एस पी है, तो इस एक के लिए हमने अ का यूज़ किया और अ इसलिए लगाया क्योंकि ये जो डी है ये न तो वॉवल है न इसकी साउंड वॉवल जैसी है। फिर अगर हम कुछ और एग्जाम्पल्स देखें जो कि है मेरे पास एक कलम है, तो इस एक के लिए हमने अ का यूज़ किया और इस अ का यूज़ हमने क्यों किया, एन का यूज़ भी तो कर सकते थे। तो भैया हमने अ का यूज़ इसलिए किया क्योंकि इस अ के बाद वाला जो वर्ड है वो है पी, और पी जो है न तो एक वॉवल है और न ही इसकी साउंड वॉवल जैसी है। यानी आपको वॉवल होना चाहिए और साउंड भी वॉवल जैसा होना चाहिए, तो उस सिचुएशंस में जो है हम यूज़ करते हैं एन का और अ का, इस सिचुएशंस को देखकर। यानी अगर कोई ये पी अगर वॉवल नहीं भी होता और इसका साउंड जो है वॉवल जैसा होता, जैसे हमने कहा एम एल ए, तो एम जो है ये एक वॉवल नहीं है लेकिन इसके पहले एन लगेगा, आगे हम देखेंगे अभी वीडियो में। फिर अगर हम नेक्स्ट देखें तो उसका एक भाई है, तो इस एक के लिए हमने यूज़ किया अ का, और अ का यूज़ क्यों किया हमने, क्योंकि नेक्स्ट वर्ड जो स्टार्ट हो रहा है वो बी से हो रहा है और ये वाला जो बी ये ना तो एक वॉवल है और ना ही इसकी जो ध्वनि है यानी इसकी जो साउंड है वो वॉवल जैसी है, इसी वजह से हम अ का यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है कि where we will use an, हम एन का यूज़ कहाँ करेंगे। तो देखिए कि जो साउंड है नेक्स्ट वर्ड का, अगर वो स्टार्ट हो रहा है एक वॉवल साउंड से तो हम उस सिचुएशंस में एन का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, हमने कहा कि तुम एक घंटे में जाओगे, तो इस एक के लिए जो है हम क्या यूज़ करेंगे, एन यूज़ किए हैं। एन क्यों यूज़ किए हैं वो हम आपको बताते हैं, क्योंकि देखिए ये एन के बाद वाला वर्ड जो है वो एच है, और एच एक वॉवल नहीं है, फिर भी हमने एन का यूज़ किया। ये एक एच एक वॉवल नहीं है, फिर भी हमने एन का यूज़ किया। क्यों यूज़ किया? तो अगर आप देखें तो इसकी जो ध्वनि है वो आवर, आवर, आवर कहते हैं हम, हावर नहीं कहते हैं। क्या कहते हैं हम? आवर। तो इस आवर, इसकी जो ध्वनि है ये भले ही वॉवल नहीं है, ये भले ही वॉवल नहीं है, लेकिन इसकी जो ध्वनि है वो वॉवल जैसी है, इसी वजह से हमने एन का यूज़ किया है। तो ये बात तो कंफर्म है कि अगर कोई वॉवल है भी और उसकी जो साउंड है वो वॉवल जैसी नहीं है तो हम एन का यूज़ नहीं करेंगे। और अगर कोई जो वॉवल है भी नहीं वर्ड और उसका साउंड वॉवल जैसा है तो हम एन का यूज़ कर लेंगे। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। एक और एग्जाम्पल हम लेते हैं कि वहाँ एक हाथी है, तो इस एक के लिए हमने एन का यूज़ किया। एन का यूज़ क्यों किया? क्योंकि ई एक वॉवल है और नेक्स्ट वर्ड अगर वॉवल से स्टार्ट हो रहा है या उसका साउंड वॉवल जैसा है तो हम एन का यूज़ कर देंगे। फिर नेक्स्ट आता है कि वह एक एम एल ए है, तो ये जो एम एल ए है इसके लिए हमने एक, एक का यूज़ किया और उस एक के लिए हमने एन का यूज़ किया। एन का यूज़ क्यों किया भाई? अब एम तो एक वॉवल नहीं है, फिर भी हमने एन का यूज़ किया। तो भैया अगर आप बोल कर देखें तो he is an M L A, M L A, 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 ये जो ए की ध्वनि आ रही है, साउंड आ रहा है, ये एक वॉवल जैसा है, यानी जब वॉवल जैसा साउंड आए तो हम एन का यूज़ कर सकते हैं, भले ही नेक्स्ट वर्ड वॉवल ना हो। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं हम। अब बात आती है कि हम बहुत सारे स्पीचेस में बहुत ज़्यादा जगहों पर सुनते हैं कि कुछ लोग कहते हैं द, कुछ लोग कहते हैं दी, तो इसका चक्कर क्या है, कहाँ पर हम द का यूज़ करें और कहाँ पर दी का। तो देखिए इसका भी सेम फंडा है। अगर जो नेक्स्ट वर्ड का साउंड है वो स्टार्ट हो रहा है एक कॉन्सोनेंट साउंड से, तो हम उस समय पर द का यूज़ करेंगे। फिर अगर हम देखें, कहाँ गया, हाँ, तो हमने यहाँ पर द का यूज़ किया। द देखिए लिखा सेम जाएगा लेकिन पढ़ा जाएगा, दी को एक पढ़ेंगे, एक को द पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? अगर नेक्स्ट वर्ड का साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड है तो उस सिचुएशंस में हम इसको द पढ़ेंगे, और अगर नहीं है तो दी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये एक वॉवल है लेकिन हम इसको क्या पढ़ेंगे, द यूनिवर्सिटी, यू. यहाँ पर ये वॉवल की ध्वनि नहीं निकल रही है तो हम यहाँ पर द इसको कहेंगे। कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं हम।
यहाँ पर हमने कहा कि the pen, the pen, the pen क्यों कहा? क्योंकि न तो ये एक वॉवल है न इसकी साउंड वॉवल जैसी है। फिर बात आती है कि यहाँ पर हमने कहा the D S P, the D S P क्यों कहेंगे? क्योंकि न तो ये एक इसका बाद वाला वर्ड डी, ये एक न तो वॉवल है और न ही इसका साउंड वॉवल जैसा है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अब बात आती है दी की। हम दी का यूज़ कहाँ पे करेंगे? लिखा सेम जाएगा, ये देखिए लिखा सेम जाएगा लेकिन पढ़ा अलग जाएगा। तो हमने इसको अंडरस्टैंडिंग के लिए दी आपके लिए लिख दिया है। अगर नेक्स्ट वर्ड का जो साउंड है वो स्टार्ट हो रहा है एक वॉवल साउंड से, तो उस सिचुएशंस में हम दी का यूज़ करेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम। यहाँ पर हम इसको क्या पढ़ेंगे? दी इंड। क्या पढ़ेंगे? दी इंड। क्यों दी इंड पढ़ेंगे भाई? क्योंकि ये जो दी के बाद वाला जो वर्ड है ई, ये एक वॉवल भी है और इसका साउंड भी वॉवल जैसा है। साउंड पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। फिर एक और एग्जांपल देखते हैं कि दी आवर। दी आवर क्यों कहेंगे हम? क्योंकि ये एक वॉवल नहीं है भले ही एच, लेकिन एच का जो साउंड है वो वॉवल जैसा है, इसी वजह से हम इसको दी आवर पढ़ेंगे। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम जो कि है the M L A. The M L A क्यों कहेंगे हम? क्योंकि M M M M L A यानी ये जो साउंड निकल रहा है वो एक वॉवल जैसा है, इसी वजह से हम इसको दी पढ़ेंगे, क्योंकि इसके बाद वाला एम जो है ये एक वॉवल नहीं है लेकिन इसका साउंड वॉवल जैसा है, तो इस सिचुएशंस में हम दी पढ़ेंगे इस द को। तो ये फंडा आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। एक ये फंडा आपका क्लियर होना चाहिए कि जो लेटर्स से मिलकर वर्ड्स बनते हैं, ठीक है, और वर्ड्स से मिलकर सेंटेंसेस बनते हैं और इन सेंटेंसेस से मिलकर पैराग्राफ बनते हैं। तो ये एक इंग्लिश की बिल्डिंग है। पहले लेटर्स होते हैं, उसके बाद वर्ड्स आते हैं, उसके बाद सेंटेंस, उसके बाद पैराग्राफ। यानी लेटर्स मिल जाते हैं तो वर्ड्स बन जाता है, वर्ड्स मिल जाते हैं तो सेंटेंस बन जाता है, सेंटेंस मिल जाते हैं तो पैराग्राफ बन जाता है। ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है इंग्लिश के बारे में जो कि आपको जानना बेहद ज़रूरी था। फिर आता है कि yes, one letter can be a word. एक लेटर का कोई वर्ड हो सकता है, इट इज़ पॉसिबल। हमने आपको ऊपर गोल्स में दिखाया था, लर्निंग गोल्स में, कि क्या एक लेटर का कोई वर्ड हो सकता है, यानी वो एक लेटर होगा और वर्ड में काउंट होगा। तो अगर आप इसका एग्जाम्पल के साथ हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल लिया, Rahul is a nice person, he helps me in need, he plays football. तो अगर हम देखें तो इसको अगर हम काउंट करेंगे, इसमें इसको पूरी तरीके से काउंट करेंगे, इसमें सारे चीज़ें, तो इसमें 48 लेटर लेटर्स हैं, 13 वर्ड्स हैं और 3 सेंटेंसेस है और 1 पैराग्राफ है। तो अगर हम देखें तो इस अ को भी हमने वर्ड में काउंट किया है, क्योंकि यहाँ पर ये एक वर्ड का मीनिंग दे रहा है। तो इससे बात ये क्लियर होती है कि ये अ भले ही एक लेटर है, लेकिन ये एक वर्ड भी है। तो यहाँ पर ये फंडा क्लियर होता है कि एक वर्ड का, ए, सॉरी, एक लेटर का एक वर्ड पॉसिबल है, ये हो सकता है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा yes one word can be a sentence. क्या एक वर्ड का कोई सेंटेंस हो सकता है? सबसे पहले सेंटेंस होता क्या है? तो देखिए, सेंटेंस ये एक ऐसा जुमला होता है, एक ऐसा सेंटेंस कह सकते हैं, एक जुमला जिससे पूरी मीन, पूरी बात समझ में आ जाती है। जैसे हमने कहा आर यू गोइंग, क्या तुम जा रहे हो, तो जिसको मैंने कहा वो पूरी बात समझ चुका है, यानी वो इस बात को समझ चुका है। तो जो भी आप बात बोलें जिसको कोई समझ सके तो वो सेंटेंस कहलाएगा। तो सेंटेंस मैंने एग्जांपल के तौर पर लिया है, आर यू गोइंग, क्या टू होम, क्या तुम घर जा रहे हो। तो किसी ने मुझसे कहा कि are you going to home, क्या तुम घर जा रहे हो। मैंने कहा नहीं। तो जब मैंने नहीं कहा तो सेंस क्या था, उसको पूरी बात समझ में आ गई ना कि ये घर नहीं जा रहा है। तो ये नो जो है ये एक सेंटेंस का काम कर रहा है। कैसे सेंटेंस का काम कर रहा है देखा आपने, क्योंकि यहाँ पर जब मैंने कहा are you going to home, क्या तुम घर जा रहे हो, तो इससे बात समझ में आ गई उसको। तो उसने कहा नहीं, तो इससे मुझे भी समझ में आ गया कि वो घर नहीं जा रहा है। तो इससे बात क्लियर होती है कि एक वर्ड का एक सेंटेंस हो सकता है। आप इस फैक्ट को दूसरों से बता भी सकते हैं। हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ हमारे बढ़ते हैं, जो कि है yes one sentence can be a paragraph. एक सेंटेंस एक पैराग्राफ हो सकता है। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं कुछ जानने के लिए, जो कि आपको कोई भी नीचा ना दिखा सके। बिल्कुल बेसिक से हम आपको उठाकर एडवांस तक ले जाएंगे, बने रहिए आप। तो एक सेंटेंस का एक पैराग्राफ हो सकता है। कैसे हो सकता है, सारी चीज़ें हम आपको एग्जाम्पल्स के साथ दिखाएंगे, ऐसे नहीं हवा में हाँक रहे हैं, एग्जाम्पल आपको दिए जाएंगे, आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। मैंने कहा having seen by my dad who was standing at a shop next to the cinema hall where I was buying tickets along with my friends for the movie, I got scared of being scolded, but he didn't react at all. यहाँ पर मैंने क्या कहा है, कि मेरे डैड ने मुझको देखा कि मैं एक शो, मैं सिनेमा हॉल पर खड़ा हूँ। सिनेमा हॉल पर जो है मेरे डैड एक दुकान पर खड़े थे और उन्होंने देखा कि मैं सिनेमा हॉल पर खड़ा हूँ और वहाँ पर मैं अपने दोस्तों के साथ मूवी के टिकट बाई कर रहा हूँ, यानी ख़रीद रहा हूँ। तो मैं डर गया कि वो मुझे डांटेंगे, फटकारेंगे, मारेंगे, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। तो यहाँ पर देखा आपने, कहीं पर भी फुल स्टॉप नहीं है, तो इसका मतलब ये एक सेंटेंस है, लेकिन ये एक पैराग्राफ भी है। ये एक पैराग्राफ वाला मीनिंग पूरा दे रहा है, तो ये एक पैराग्राफ भी है। तो इससे ये बात क्लियर होती है कि एक सेंटेंस एक पैराग्राफ हो सकता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है पैंग्राम, जो कि इंडस टॉपिक है हमारे बेसिक लेवल का। तो पैंग्राम क्या होता है? पैंग्राम ये एक सेंटेंस होता है और उस सेंटेंस के अंदर इंग्लिश के सारे अल्फ़ाबेट, सारे लेटर्स होते हैं उसमें। तो अगर हम देखें तो pangram is a sentence containing all the letters of the alphabet. Alphabet के सभी लेटर्स उस सेंटेंस में आते हैं, यानी ए बी सी डी से लेकर जेड तक उस एक ही सेंटेंस में आ जाता है। तो एग्जाम्पल क्या हो सकता है? The quick brown fox jumps over the lazy dog. अगर आप इसमें गिने तो आपको सारे वर्ड्स मिल जाएंगे। सबसे पहले हमको ए मिल गया, फिर उसके बाद बी हम देखते हैं, बी मिल गया, फिर उसके बाद सी मिल गया, फिर डी मिल गया, फिर हमको ई मिल गया, फिर हमको एफ मिल गया, फिर हमको जी खोजना है, अब जी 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 मिल गया। तो यहाँ पर इस तरह आप इसको ढूंढ सकते हैं। इसमें सारे वर्ड्स आपको मिलेंगे, सॉरी सारे लेटर्स आपको इंग्लिश के मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा बेसिक लेवल ख़त्म होता है। तो अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं बेसिक से एडवांस तक, तो हमारे हर एक लेक्चर, लेक्चर को ध्यानपूर्वक देखें। यकीन मानिए कि आपको मैं इंग्लिश में एक्सपर्ट बनाकर मानूंगा, ताकि हमारे जो देश के लोग हैं उनका सर नीचे ना हो कहीं पर भी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।